अस्सलामुअलैकुम, welcome to Rabia zone. मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही मुफीद टिप्स एंड ट्रिक्स, क्योंकि घरों के काम तो सबने करने ही होते हैं। अगर इन कामों को आप टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ करते हैं तो आपका काम जो है वो बहुत आसान हो जाता है और आपकी मेहनत भी बहुत कम लगती है और आपका बहुत सा वक्त और पैसा भी बच जाता है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की टिप्स एंड ट्रिक्स। ये मेरे पास कुछ रोटी के रुमाल हैं, इनको हम डेली बेसिस पर घर में रोटी लपेटने के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें रोटी लपेटनी होती है, इसके इसका साफ़ होना बहुत ज़रूरी होता है, अच्छे तरीके से साफ़ होना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसको साफ़ करने के लिए कुछ लोग जो है वो सर्फ का इस्तेमाल करते हैं, कुछ कपड़े धोने वाले साबुन का इस्तेमाल करते हैं। तो वो जो उसकी स्मेल है, जो सर्फ की या साबुन की जो स्मेल होती है वो इस रुमाल के अंदर से आने लग जाती है, जिसकी वजह से जब हम रोटी रखते हैं तो रोटी के अंदर से भी वो स्मेल जो है वो आने लगती है, जिसकी वजह से बहुत बुरा लगता है खाने में। तो अगर हम आप मेरी इस टिप को फॉलो करें तो आप देखेंगे कि आपके रुमाल में से बिल्कुल भी स्मेल नहीं आएगी। इसके लिए आपने क्या करना है, गर्म पानी के अंदर जो है, जो आम हम डिश वॉशर इस्तेमाल करते हैं वो डालकर आपने और उसके अंदर अपने रुमाल अपने जो है ना वो भिगो के आधे घंटे के लिए रख लेने हैं। और इसके बाद आपने इसको जिस तरह से आप वॉश करती हैं इस तरह से आप इसको वॉश कर लें। आप देखेंगे कि आपके जो रुमाल है इसमें से किसी भी तरह की कोई स्मेल नहीं आएगी और चिकनाई वगैरह मुकम्मल तौर पर साफ़ हो जाएगी। जब इसके अंदर आप रोटी लपेटेंगे तो रोटी के अंदर से भी स्मेल नहीं आएगी। I hope आपको ये टिप बहुत पसंद आएगी, आप इसको एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। ये मेरी टिप जो है वो रोटी बेलने से मुतल्लिक है। ख़वातीन जो है वो रोटी बेलती हैं और कुछ ख़वातीन के लिए जो है रोटी बेलना और पकाना बड़ा मसला होता है, उनकी रोटी जो है वो चिपक रही होती है। स्पेशली ये मसला उन ख़वातीन को ज़्यादा आ रहा होता है जिन्होंने नया नया kitchen संभाला होता है और उनकी रोटी चिपकती है और वो परेशानी का शिकार होते हैं। इस तरह का जो आटा हम रोटी और बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, अगर सूखे आटे को आटे को अगर तवे के ऊपर डाल दिया जाए और हल्का सा इसको सेक लिया जाए, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि इसको सेका जा रहा है, इस तरह से आपने इसको हल्का सा सेक लेना है। ऐसा सेकने से इसकी जो नमी होती है वो निकल जाएगी और फिर इस आटे को आपने छान कर अलग कर लेना है। और जब भी रोटी बनानी है तो इसको सूखे आटे के तौर पर इस्तेमाल करना है। ऐसा करने से आपकी रोटी जो है वो चिपकेगी नहीं। ये देखिए, मैंने इसी सूखे आटे को इस्तेमाल करते हुए रोटी बनाई है, रोटी बिल्कुल भी चिपक नहीं रही है, क्योंकि आटा जो हमने इस्तेमाल किया उसके अंदर नमी नहीं रही। आप भी इस टिप को ज़रूर ट्राई करें और फीडबैक अपना कमेंट्स में ज़रूर दीजिएगा।
मेरी ये टिप जो है वो रोटी से ही मुतलिक है और बहुत ही ज़बरदस्त और यूनिक होने वाली है। समटाइम क्या होता है कि कुछ लोगों को रोटी गोल बनाने में मुश्किल पेश आती है, उसकी कोई भी वजह हो सकती है, ठीक है। तो क्या होगा कि अगर इस तरह का एक बाउल जो कि हर घर में तकरीबन मौजूद ही होता है, जिसके किनारे शार्प होते हैं और इसका साइज़ भी तकरीबन बड़ा ही है, जो कि एवरेज रोटी के साइज़ के बराबर है, अगर इस तरह का बाउल हम इसके ऊपर रखें आटे के और दबाते हुए रोटी का साइज़ जो है इस तरह से, जिस तरह हम पूड़ियाँ वगैरह कट करते हैं उस तरह से रोटी का साइज़ जो है वो कट कर लिया जाए और साइड से आटा हटा दिया जाए। अब इस रोटी को हम जो है वो तवे पर सेक लें तो हमारी तमाम रोटियाँ एक ही साइज़ की बनेंगी। टूथपेस्ट जो है वो पुराने हो जाते हैं तो हम लोग उनको फेंक देते हैं, लेकिन ये हमारे लिए बड़े कारामद होते हैं अगर हम इनको इस्तेमाल करते हैं तो। इनके डिफरेंट यूजेस होते हैं, उसमें से एक यूजेस मैं अभी आपको बता रही हूँ कि इसके ऊपर का जो हिस्सा है वहाँ पर आप स्टील वूल लेकर उसके आप टूथब्रश जो होता है उसके टॉप पर लगाएं और इस तरह से धागे की मदद से आपने क्या करना है कि अपना जो स्टील वूल है उसको ब्रश के ऊपर अच्छी तरह से टाई कर देना है ताकि ये हिले नहीं। अब आपने क्या करना है, ये आपके पास एक जो है स्क्रबर बन के रेडी हो गया है। घर में, kitchen में या फिर वॉशरूम के कुछ हिस्से ऐसे होते हैं जो कि या तो बहुत ज़्यादा गंदे होते हैं और उनकी सफाई करते हुए हमारा वहाँ पे हाथ लगाने को दिल नहीं कर रहा होता, या फिर ऐसी जगह होती है जहाँ पर हाथ जा नहीं रहा होता। तो उस कंडीशन में आप इस तरह का स्क्रबर बनाकर रेडी करें और उन जगहों को आसानी के साथ जो है अपना क्लीन कर सकते हैं। आई होप आपको ये टिप भी पसंद आई होगी। दूध को उबालते हुए तो मेरा ख्याल है सब भी परेशान होते हैं कि कहीं गिर ना जाए और मुकम्मल तौर पर नज़र जो है वो दूध की पतीली पर ही होती है कि किसी तरह से दूध जो है वो बाहर ना गिर जाए और दूध का वेस्टेज ना हो जाए, चूल्हा गंदा ना हो जाए। तो ऐसे में क्या है कि कभी कभार हमें दूध जो है वो तेज़ आग पर पकाना भी होता है और उसके लिए हमें परेशानी होती है कि हम दूध को किस तरह से तेज़ आग पर पकाएं कि दूध जो है वो गिरे भी ना हो और आ, मसला भी ना हो, हमें इसको मुसलसल देखने का मसला भी ना हो। तो इसके लिए क्या करना है,
एक सिरामिक का कप लेना है जो कि हमारे आम घरों में इस्तेमाल होता है और इसको इस तरह से आपने उबलते हुए दूध के अंदर छोड़ देना है। अब आप तेज़ आग पर भी दूध को बॉईल करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका दूध जो है वो बाहर नहीं निकलेगा और आप उसको सेफली जो है बॉईल कर सकते हैं और तेज़ आग पर पकाना अब आपके लिए कोई मसला नहीं होगा। आप देख सकते हैं कि मैंने तेज़ आग पर चूल्हे पर रखा हुआ है दूध को और दूध बाहर नहीं गिर रहा। आई होप आपको आज की टिप्स एंड ट्रिक्स पसंद आई होंगी। मज़ीद अच्छी अच्छी टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।